दोस्तों, हमने zili App पर बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं और जेट पॉइंट भी बहुत सारा जमा कर लिए हैं। आप लोगों को मालूम होगा कि zili App पर 3000 जेट पॉइंट का एक रुपये होता है। अब हम उस जेट पॉइंट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं। अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल करने के लिए हमारे पास होना चाहिए दो सौ रुपया। जब हमारे अकाउंट में दो सौ रुपये जमा हो जाता है तो वो पैसा अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हैं। हमने zili App पर बहुत सारे वीडियो अपलोड करके दो सौ रुपये तो क्या हजार दो हजार जमा कर लिए हैं। अब हम उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल करना चाहते हैं। विड्रॉल भी कर लिए हैं। विड्रॉल करने के बाद हमारे पास एक नोटिफिकेशन आता है कि योर एप्लीकेशन इज रिव्यू. अब हम ये सोचते हैं कि हमारे बैंक अकाउंट में ये पैसा कब आता है, कितने दिन के बाद आता है। हमने एक हफ्ता वेट किया, पंद्रह दिन वेट किया, एक महीना वेट किया, फिर भी हमारे बैंक अकाउंट में पैसा आया ही नहीं। अब दोस्तों बात ये आता है कि हमारे बैंक अकाउंट में क्यों नहीं आया? क्या आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है? तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं bhujeltech. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि zili App की withdrawl problem के बारे में। हमें कब तक हमारे बैंक अकाउंट में पैसा मिलता है और किस वजह से ये पैसा हमें नहीं मिल रहा है और किस वजह से हमें ये पैसा मिल सकता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर मैं आ चुका हूं। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना है, आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Let's start. सबसे पहले गलती हम खुद ही करते हैं। हम तो बहुत चालाक है ना। हम क्या करते हैं, एक इमेज वाली वीडियो बनाते हैं, उसके पीछे एक बैकग्राउंड म्यूजिक लगा देते हैं और उस वीडियो को हम zili App पर अपलोड करके छोड़ देते हैं। वीडियो अपलोड करने के बाद हम वीडियो को चेक नहीं करते। हम ये चेक करते हैं कि हमारे इस वीडियो में कितने जेट पॉइंट आया है। तो आप लोग ये गलती कभी नहीं करना। आप लोग सबसे पहले वीडियो को चेक करना, कहीं ये वीडियो नॉन ओरिजिनल में तो नहीं आया, डुप्लीकेट वीडियो में तो नहीं आया। आपके वीडियो में नॉन ओरिजिनल डुप्लीकेट वीडियो आने से भी आपका पेमेंट रुक जाता है, आपको विड्रॉल करने में प्रॉब्लम आ सकता है। दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो में कहा था कि अगर आपके वीडियो पर non original video, duplicate video, copyright video आता है तो आपको withdrawl problem आ सकता है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप लोग उस वीडियो को भी देख सकते हो। नॉन ओरिजिनल वीडियो का मतलब है कि दूसरा का वीडियो अपलोड करना और इमेज वाली वीडियो पोस्ट करना। सबसे पहले ये गलती आप लोग नहीं करना। आपको खुद का वीडियो होना चाहिए, आपकी फेस वाले ओरिजिनल वीडियो आप लोग पोस्ट करना जरूरी होता है। और दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पर आता है, जब हम पैसा को विड्रॉल करते टाइम हम बैंक डिटेल्स को वहां पर सबमिट करते हैं। बैंक का डिटेल्स सबमिट करते टाइम हमारा खुद का नाम होना चाहिए और खुद का पैन कार्ड और खुद का बैंक अकाउंट भी उस पर होना चाहिए, तभी जाकर आपका पैसा सक्सेसफुली विड्रॉल होता है।
अगर आप लोगों ने दूसरा का पैन कार्ड वहां पर सबमिट किया, बैंक अकाउंट अपना है तो वहां पर मैच नहीं होता। तो zili App क्या करता है कि आपका पैन कार्ड और बैंक डिटेल्स और zili App का प्रोफाइल का नाम वो पूरा तीनों मैच करता है। अगर पूरा मैच हो गया ना तभी जाकर आपको पैसा मिलता है। दूसरा मिस्टेक हम यहाँ पर करते हैं तो आप लोगों का खुद का नाम का पैन कार्ड और खुद का नाम का बैंक डिटेल्स तो वहां पर सबमिट करना होता है। दोस्तों अब मैं आप लोगों को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने जा रहा हूं, जिससे कि आपका पैसा अपने बैंक अकाउंट में जल्द से जल्द वापस आ जाए। सबसे पहले आप लोग क्या करना होगा, अपने वीडियो को एक एक करके चेक करना होगा, कहीं आपके वीडियो पर non original video, copyright video, duplicate video ये सब लिखा हुआ आपके वीडियो पर आया है तो नहीं। अगर आपके वीडियो पर ये सब लिखा हुआ आया तो आप लोग एक एक करके उस वीडियो को आप लोग डिलीट कर देना। अगर आप लोगों ने इमेज वाली वीडियो पोस्ट कर रहे हो और दूसरे का वीडियो वहां पर अपलोड कर रहे हो, फिर भी आप लोगों को पैसा मिल रहा है तो कोई बात नहीं। अगर आप लोगों को पैसा नहीं मिल रहा है तो आप लोग इमेज वाली वीडियो, दूसरे का वीडियो सबको डिलीट करके आप लोग अपना खुद का ओरिजिनल वीडियो पोस्ट करना स्टार्ट कर दो। उसके बाद आप लोग अपने बैंक डिटेल्स सही से भर दो। अपने बैंक खाते में पैन कार्ड में जो नाम है वही नाम आप लोग zili आईडी पर भी वही नाम आप लोग लगाना। और बैंक डिटेल्स भरने के लिए आप लोग ऊपर यहाँ साइड पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर पैन कार्ड नंबर लगाना। उसके बाद बैंक होल्डर नाम, बैंक नाम आपका किस बैंक में है, एसबीआई है, सेंट्रल बैंक है, वो नाम यहाँ पर लगाना। उसके बाद अपना अकाउंट नंबर, उसके बाद आप लोग फ़ोन नंबर और आपके पास कौन सा बैंक है वही बैंक का आप लोग यहाँ पर आईएफएससी कोड लगा देना। और नीचे यहाँ पर बर्थडे है, आपका date of birth, PAN card में बैंक अकाउंट में कौन सा डेट ऑफ बर्थ है वही आप लोग यहाँ पर लगा के आप लोग सेव कर देना। अगर आप लोगों ने सही से भर दिए ना तो आपका पैसा अपने बैंक अकाउंट में आ जाता है। तो आप लोग देख सकते हो मुझे तो zili App की पेमेंट अपने बैंक अकाउंट में मिल रहा है। इतना सारा करने के बाद भी आप लोगों को अपना पैसा अपने बैंक अकाउंट में नहीं मिला तो आप लोगों को एक काम करना पड़ता, वो काम करना पड़ता है zili App को फीडबैक देना होगा। zili App को फीडबैक देने के लिए आप लोग सबसे पहले अपने प्रोफाइल को ओपन करना होगा। प्रोफाइल को ओपन करने के बाद आप लोग अपने प्रोफाइल लिंक को कॉपी कर लेना होगा। उसके बाद आप लोग ऊपर पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप लोग नीचे देख सकते हैं फीडबैक, तो आप लोग इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप लोग डायरेक्ट पहुंच जाते हो ईमेल पर। तो अब आप लोग zili App को ईमेल करना होगा। ईमेल करने के लिए सब्जेक्ट पर आप लोग लिखना होगा विड्रॉल प्रॉब्लम। उसके बाद आप लोग लिखना होगा hi Zili, respected Zili team, my name is dash dash, आपका क्या नाम है वो नाम आप लोग लिख लेना होगा। उसके बाद आप लिखना होगा I am a active और original creator of Zili, I create original video from Zili camera. उसके बाद so my problem is that since लेकर आपने किस दिन को किस तारीख को विड्रॉल किया था वो तारीख आप लोग यहाँ पर लिख लेना होगा। उसके बाद आई विड्रॉल आपने कितने पैसा विड्रॉल किया था वो पैसा आप लोग लिख लेना होगा। जैसे कि आपने तीन सौ रुपये विड्रॉल किया था तो आप लोग लिखना होगा I withdrawal rupees three hundred but I can't get in my bank account, so I humble request you to kindly help me as soon as possible. उसके बाद आप लोग लिख लेना होगा माई जिली आईडी, आपकी जिली आईडी में क्या नाम है वो नाम आपको अदरेट करके वो नाम लिख लेना होगा। उसके बाद आप लोग माई जिली प्रोफाइल लिंक, अभी आपने जो अपने प्रोफाइल लिंक को कॉपी किए थे उस लिंक को यहाँ पर पेस्ट कर देना होगा। उसके बाद आप लोग लिख लेना होगा थैंक यू। थैंक यू लिखने के बाद आप लोग सेंड कर देना होगा। सेंड कर देने के बाद आपने जो ईमेल भेजा है उस ईमेल को आप लोग कॉपी कर लेना होगा। कॉपी कर लेने के बाद आप लोग कम से कम इस ईमेल को आप लोग दस बार सेंड कर देना होगा। उसके बाद आप लोग वेट करना होगा पंद्रह दिन तक। पंद्रह दिन के अंदर ही आपको अपने पैसा बैंक अकाउंट में मिल जाता है। सेम मैंने भी यही प्रोसेस किया था। उसके बाद मुझे सात आठ दिन के अंदर ही मुझे अपने बैंक अकाउंट में पैसा मिल गया था। अगर आप लोगों को ईमेल सेंड करने का प्रोसेस मालूम नहीं है तो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, उसी तरह से आप लोग ईमेल करना होगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। अगर आप लोगों को कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।